नमस्कार और सलाम, स्वागत है आप सबका इस नए वीडियो में। इस वीडियो में हम सीखेंगे एक नया Function जिसका नाम है EXCEPT। शुरू करते हैं। तो मैंने पहले से ही वही दो टेबल्स इंपोर्ट किए जो हमने अब तक यूज़ किए, प्रोडक्ट और सेल्स। दोनों में रिलेशनशिप है प्रोडक्ट की के बेसिस पर। अगर हम मॉडल टैब में जाते हैं तो नज़र आएगा यहाँ पर। अब वापस आ जाते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं प्रोडक्ट नेम को ले लेता हूँ और अक्सर मैं एक बेस मेजर लिखता हूँ, लेकिन अभी मैंने लिखा नहीं, तो तुरंत हम इसको लिख देते हैं। सेल्स टेबल में से हमें क्वांटिटी का या कोई भी न्यूमेरिक कॉलम जैसे सेल्स या क्वांटिटी या प्राइस, उसका भी आपको सम करना है। तो फिलहाल मेरे पास क्वांटिटी है तो मैं क्वांटिटी के लिए एक बेस मेजर बना लेता हूँ सम फॉर्मूला से, सिंपल, जैसे अक्सर हम करते आए हैं। और फिर हम समझेंगे नया Function जो EXCEPT है। इसको थोड़ा वक्त देते हैं, लोड हो रहा है ये। तो यहाँ पर हम लिखेंगे सम ऑफ सेल्स टेबल में से क्वांटिटी, इसको मेजर को नाम देंगे हम टोटल क्वांटिटी, एंटर। तो हमने ऑल Function पहले ही देखा है। ऑल क्या करता है, आने वाले फिल्टर्स को पूरी तरीके से इग्नोर कर देता है और आप उसको कैलकुलेट में कॉल कर सकते हो। लेकिन अब टोटल क्वांटिटी रेडी है तो ऐड कर दिया। लेकिन मान लीजिए आपको कुछ एक ऐसा Function चाहिए जिसमें आपको कुछ कॉलम्स को फिल्टर को इग्नोर करना है और कुछ को नहीं करना है, तो ये ऑल से नहीं हो सकता क्योंकि ऑल में ऐसा कोई प्रोविजन नहीं। ऑल बस टेबल या कॉलम का नाम ले लेता है और सब फिल्टर्स निकाल देता है। लेकिन यहाँ पर क्या है कि मान लीजिए कि टेबल में दस कॉलम है और नौ कॉलम पे फिल्टर इग्नोर करना है और एक पे नहीं करना है, तो वो करने के लिए EXCEPT से अगर आप जाओगे तो बेहतर रहेगा। ये कैसे करते हैं देखते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास सेल्स डेट है। सेल्स डेट एक डेट कॉलम है जिसमें डेट हायरार्की आती है। इसमें ईयर, क्वार्टर, मंथ और डे आए। जब भी कोई डेट कॉलम होता है इसमें डेट हायरार्की ऑटोमेटिकली आ जाती है। इसके लिए एक सेटिंग है, तो आपको जाना है फाइल में ऑप्शंस एंड सेटिंग्स, ऑप्शंस। तो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, बैकएंड के सेटिंग्स में जा रहे हैं, जिससे आपको ये नजर आएगा कि क्यों मुझे वो डेट हायरार्की मिल रहा है। शायद से मैंने पहले बताया है या नहीं, लेकिन इसको अभी देख लेते हैं। तो ये करंट फाइल जो है इसमें डेटा लोड में देखिए यहाँ पर टाइम इंटेलिजेंस है, इस पर टिक मार्क होना चाहिए। इस पर टिक मार्क होगा तभी आपको डेट हायरार्की ऑटोमेटिकली मिल जाती है। अगर नहीं मिल रही है मतलब टिक मार्क नहीं है वहां पर। तो अब मैं क्या कर लेता हूँ, यहाँ पर हम एक मेजर लिखते हैं। तो मान लीजिए मुझे एक ऐसा मेजर लिखना है जो सभी कॉलम्स का फिल्टर इग्नोर करे लेकिन सिर्फ ईयर जो है उसको कंसिडर करे। तो ये करने के लिए हमारे पास है EXCEPT Function. देखते हैं इसको।
EXCEPT, यहाँ पर सबसे पहले टेबल का नाम दिया सेल्स कॉमा। अब कॉलम का नाम कौन सा है हमारा, वो है सेल्स में से सेल्स डेट। जैसे मैं टैप करता हूँ मुझे हायरार्की ऑटोमेटिक ऑटोमेटिकली मिल जाती है। या तो आप हायरार्की का इस्तेमाल कीजिए, या फिर अगर आपके पास ईयर का कॉलम है तो वो कीजिए, या ईयर के कॉलम को ऐड कीजिए मैन्युअली। ये कर दिया, लेकिन इस तरीके से मैं नहीं कर सकता क्योंकि ये एक टेबल रिटर्न करता है। तो हम इसमें क्या करेंगे, इसको कैलकुलेट में पास करेंगे। कैलकुलेट, यहाँ पर total quantity comma EXCEPT, बस ब्रैकेट क्लोज किया। अभी यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं कि एक से ज़्यादा भी कॉलम लगा सकते हो EXCEPT में, जिनका आपको फिल्टर कंसिडर करना है। जैसे दो तीन चार कॉलम आप लगा सकते हो। तो इसका आउटपुट देखेंगे तो और भी बेहतर तरीके से आपको समझ में आएगा। तो हम लिखेंगे EXCEPT क्वांटिटी। तो इसका मतलब अभी क्या हो रहा है कि मैं कह रहा हूं इस मेजर को टोटल क्वांटिटी कैलकुलेट तो करना है, लेकिन सेल्स टेबल में जो ईयर का कॉलम है, मतलब ईयर एक कॉलम ही हो गया, सेल्स डेट में से ईयर हायरार्की है, तो ईयर के ऊपर अगर कोई फिल्टर लगा है तो उसको कंसिडर करो, बाकी सब फिल्टर्स को आप इग्नोर करो। तो ये कहना चाह रहे हैं हम। तो यहाँ पर एक हम स्लाइसर ले लेते हैं, इसमें से मैं ईयर ऐड कर देता हूँ और इसको लिस्ट कर देंगे। और यहाँ से हम क्या कर देते हैं, थोड़ा सा फॉन्ट साइज बढ़ा देंगे, बस इसको मैं छोटा कर देता हूँ अभी। अब टोटल क्वांटिटी विजुअल को सिलेक्ट करेंगे, लेफ्ट साइड वाले टेबल विजुअल को, और अभी जो मेजर ऐड किया था EXCEPT उसको ले लेते हैं। तो ये ठीक है। अब देखिए ये बेस मेजर हमारा टोटल क्वांटिटी, ये ऑटोमेटिकली प्रोडक्ट के नाम के हिसाब से आपको डेटा स्लाइस करके टोटल क्वांटिटी बता रहा है। लेकिन यहाँ पर EXCEPT देखिए कैसे बता रहा है, आपको टोटल सेल्स मिल रहा है, यहाँ पर टोटल क्वांटिटी मिल रहा है जो 5085 है। अब अगर मैं किसी भी आइटम को सिलेक्ट करता हूँ ईयर को, तो क्या है, फिल्टर का असर पड़ रहा है यहाँ पर, लेकिन फिर भी दोनों में फर्क देखिए, ये क्या मिल रहा है आपको, टोटल ईयर का मिल रहा है सेल्स 2021 का, 2020 का। एक तरीके से ऑल के जैसा ही है, लेकिन EXCEPT अलग कैसे बन जाता है, इसके लिए बाहर सिलेक्ट करके और एक विजुअल ऐड करेंगे, उसमें मंथ ले लेंगे। जरूरी नहीं मंथ ले, आप कोई और भी कॉलम ले लीजिए, चलेगा। इसके वैल्यूज का फॉन्ट बढ़ा देता हूँ मैं।
तो अब क्या होगा देखिए, यही सबसे मेन डिफरेंस है। अब 2020 को मैंने सिलेक्ट किया है, अब ईयर में कुछ भी सिलेक्टेड हो या ना हो मैटर नहीं करता। अब जैसे मैं फरवरी को सिलेक्ट कर रहा हूँ तो देखिए टोटल क्वांटिटी मेजर पे इसका असर पड़ा, लेकिन ऑल एक्सेप्ट क्वांटिटी भी असर नहीं पड़ा। क्यों? यही खासियत है ऑल एक्सेप्ट Function की। आपने जिस कॉलम को बताया उसी कॉलम का फिल्टर एप्लीकेबल है, बाकी सब फिल्टर्स को वो इग्नोर कर रहा है। तो इस तरीके से ये अलग है, जिसका फिल्टर आपको कंसिडर करना है बस उस कॉलम का नाम आप बता सकते हो, 1 2 3, बाकी सब वो क्या करेगा, उनको फिल्टर्स को इग्नोर कर देगा। तो ईयर का फिल्टर इसीलिए चल रहा है क्योंकि ईयर हमारे ऑल एक्सेप्ट Function के अंदर हमने ले लिया है, लेकिन मंथ का फिल्टर ऑल एक्सेप्ट पे कुछ भी असर नहीं दिखा रहा है अगर आप देख रहे हो। तो ये डिफरेंस है, या जिस तरीके से हम ऑल को लिखते हैं थोड़ा सा अलग इसमें ऑल एक्सेप्ट को लिखा जाता है। तो ऑल और ऑल एक्सेप्ट बहुत ही क्लोज है, ऑल सिलेक्टेड थोड़ा सा अलग है जो हमने पिछले वीडियो में देखा है। तो बस यही डिफरेंस मुझे बताना था। आगे चल के हम इन सभी फंक्शंस को और भी अलग-अलग एग्जाम्पल्स में इस्तेमाल करते रहेंगे, लेकिन उनका लॉजिक यही रहेगा। इस वीडियो में इतना ही, देखने के लिए शुक्रिया, बने रहिए, धन्यवाद।